हे गाइस, Bsc Nursing का number one channel Study Medium आप सभी का स्वागत है। अगर वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा और अगर पूरा प्लेलिस्ट dekhna हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने लिंक दे रखा है और
आप हमारे ऐप के साथ ज्वाइन हो जाओ। आपको यहाँ पे सक्सेस बैच मिलेगा जो Aiims के लिए एकदम परफेक्ट होगी और यहाँ पे 100% सिलेक्शन की गारंटी है। ये course आपको सिर्फ और सिर्फ 499 में कराया जाएंगे पूरा एकदम, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता आपका course classes चलेगी। जल्दी जल्दी ज्वाइन हो जाओ। उसके बाद आपको प्रैक्टिस के लिए हमने एक Pdf प्रोवाइड कराया हुआ है जिसमें 8000 Objective Question हैं जो हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में मिलेगी और इसमें आपको सारे subject के क्वेश्चन मिल जाएंगे। ये आपको 149 में मिलेगा, ये भी आपको हमारे ऐप में ही मिलेगा, ठीक है। और ऐप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है या फिर जाके प्ले स्टोर में सर्च करना Study Medium, आपको दिख जाएगी। और अगर आपको course परचेज करने में प्रॉब्लम होती है तो आप इस नंबर पे डायरेक्ट फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर दो और आप हमें व्हाट्सअप कर देना, आपका course एक्टिव हो जाएगा, ठीक है।
Class को एंड तक देखिएगा और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं इसका Class.
पहला क्वेश्चन है, भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि कौन सी है? सिंधी, प्राकृत, खरोष्टी या ब्राह्मी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ब्राह्मी। ब्राह्मी जो ये सबसे पुरानी लिपि है और इसी का एक्सटेंशन में आ, हिंदी आया है, ठीक है। हिंदी जो भाषा है ये इसी के एक्सटेंशन में आया है, मतलब देवनागरी लिपि, देवनागरी लिपि जो है ये इसी के अकॉर्डिंग आया है, ठीक है। उसके बाद संस्कृत, संस्कृत वो भी ब्राह्मी से ही एक्सटेंड होके बनी है। तो सबसे पहले जो लिपि थी वो ब्राह्मी थी, ठीक है, सबसे पुरानी लिपि थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके प्रतीक चिन्ह में बहुजन हिताय और बहुजन सुखाय अंकित है? बहुजन हिताय और बहुजन सुखाय अंकित है। आकाशवाणी, दूरदर्शन, भारत जीवन बीमा निगम या फिर साधारण जीवन बीमा निगम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है आकाशवाणी। आकाशवाणी का जो टैगलाइन है वो बहुजन हिताय बहुजन सुखाय है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है? स्वामी दयानंद सरस्वती को, ऑप्शन बी स्वामी विवेकानंद को, ऑप्शन सी राजा राम मोहन राय को एंड ऑप्शन डी महात्मा गांधी को। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राजा राम मोहन राय को। राजा राम मोहन राय को भारत में पुनर्जागरण के जनक माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केरल में सर्वाधिक प्रचलित शास्त्रीय नृत्य कौन सी है? केरल में सबसे ज़्यादा शास्त्रीय नृत्य कौन सी चलती है? कुचिपुड़ी, कथकली, मोहिनीअट्टम या फिर भरतनाट्यम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कथकली, ठीक है। ये केरल में चलती है कथकली। कुचिपुड़ी कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में, ठीक है। कथकली हो गया केरला में, मोहिनीअट्टम ये भी केरला में और भरतनाट्यम नॉर्थ इंडिया में, ठीक है। नॉर्थ इंडिया में मतलब जैसे कि यूपी हो गया है ना, यूपी में, गुजरात में यहाँ पे आपको भरतनाट्यम देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से, मात्र 16 वर्ष की आयु में किस नृत्यांगना को गुरुदेव रविन्द्रनाथ ठाकुर ने कथक साम्राज्ञी कहकर सम्मानित किया था? कथक साम्राज्ञी किसे बोला गया था और रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा किसे बोला गया था? सितारा देवी, मलविका सरकार, भारती गुप्ता या फिर शोभना नारायण। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है सितारा देवी। सितारा देवी को कथक साम्राज्ञी बोला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुलकारी लोक कला कहाँ पे प्रचलित है? महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा या फिर आंध्र प्रदेश। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हरियाणा। ठीक है, हरियाणा में फुलकारी लोक कला नृत्य संबंधित, ये लोक कला है, ठीक है, लोक कला है फुलकारी और हरियाणा में फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? त्यागराज को, पुरंदरदास को, स्वाति तिरुपाल को या फिर मुत्तुस्वामी दीक्षितर को। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पुरंदरदास को। ठीक है, पुरंदरदास को कर्नाटक संगीत का पितामह बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, अल्लाह रखा किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तबला से, सरोद से, सितार से या मृदंग से? अल्लाह रखा, तो अल्लाह रखा जो थे वो तबला से संबंधित थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन से, निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र वायु द्वारा संचालित होता है? सितार, शहनाई, संतूर या वीणा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शहनाई। इसको वायु संचालित करके बजाया जाता है। ठीक है, बाकी सितार जो है ये वायर से बजती है, संतूर भी और वीणा भी, ठीक है, हाथ से बजाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल कालीन शासकों में से किस शासक के काल को चित्रकारी का स्वर्ण काल बोला जाता है? ये वेरी इंपॉर्टेंट है, चित्रकारी का स्वर्ण काल। अकबर को, जहांगीर को, शाहजहां को या औरंगजेब को? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जहांगीर को। जहांगीर को चित्रकारी का स्वर्ण काल बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? पार्श्वनाथ को, ऋषभदेव को, नेमिनाथ को या फिर महावीर को? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी महावीर को। ठीक है, जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक महावीर स्वामी थे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से, त्रिरत्न सिद्धांत सम्यक धारणा, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान किस धर्म की महिमा है? बौद्ध धर्म की, ईसाई धर्म की, जैन धर्म की या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जैन धर्म की। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शून्यवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? मैत्रेयनाथ, माधवाचार्य, रामानुज या फिर नागार्जुन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नागार्जुन। नागार्जुन को शून्यवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से युगादि नववर्ष किसका पर्व है? नेपोलियन का, यूनानियों का, गुजरातियों का या फिर दक्षिण भारतीयों का? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गुजरातियों का। गुजरातियों का होता है युगादि पर्व। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन से ब्लैक पैगोडा के नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है? ब्लैक पैगोडा कोणार्क का सूर्य मंदिर, मार्तंड का सूर्य मंदिर, मोगरा का सूर्य मंदिर या फिर टोयशलेश्वर का सूर्य मंदिर। यहाँ भी मंदिर है। तो ये कहाँ का फेमस है? तो ये कोणार्क का सूर्य मंदिर जो है उसको बोला जाता है ब्लैक पैगोडा। यहाँ पे जो भगवान है उनका कलर भी ब्लैक है, ठीक है, पूरा फेस ब्लैक कलर का आपको दिखेगा, ब्लैक पैगोडा। तो ये कोणार्क का सूर्य मंदिर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मंदिरों की उत्तरी शैली किस नाम से जानी जाती है? जो मंदिरों का जो उत्तरी शैली होता है वो किस नाम से जाना जाता है? द्रविड़, नागर, बेसर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नागर, ठीक है, ये नागर है, ये उत्तरी शैली है। और ये जो द्रविड़ है ना, ये ये दक्षिणी शैली है, ये दक्षिणी शैली है, ओके। और बेसर ये आपको नॉर्थ ईस्ट में मिलेगी, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। वीर भूमि किससे संबंधित है? लाल बहादुर शास्त्री से, राजीव गांधी से, जगजीवन राम से या फिर भगत सिंह से? तो वीर भूमि किससे संबंधित है? वीर भूमि राजीव गांधी का जो समाधि है उसको वीर भूमि बोला जा रहा है, ठीक है। तो वीर भूमि जो है वो राजीव गांधी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंकोर वाट कहाँ पे अवस्थित है? वियतनाम में, तिब्बत में, इंडोनेशिया में या फिर कंबोडिया में? तो ये कंबोडिया में अवस्थित है, ठीक है। अंकोर वाट जो है वो कंबोडिया में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय शिक्षा के ten plus two plus three आकार की सिफारिश किसने की थी? कोठारी आयोग, मुदालियार आयोग, राम मूर्ति आयोग या फिर राधा कृष्णन आयोग? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोठारी आयोग, ठीक है, कोठारी आयोग, ten plus two plus three. And next question से उर्दू किस भाषा का शब्द है? तुर्की, फारसी, अरबी या फिर संस्कृत? तो उर्दू जो है वो तुर्की भाषा से लिया गया है, ठीक है, उर्दू तुर्की भाषा से उत्पन्न हुआ है। और ये जो भाषा, ये जो शब्द है उर्दू, ये भी एक तुर्की शब्द का ही एक अंश होता है, ओके।
आप हमारे ऐप के साथ ज्वाइन हो जाओ। आपको यहाँ पे सक्सेस बैच मिलेगा जो Aiims के लिए एकदम परफेक्ट होगी। यहाँ पे आपको recorded classes, live classes, chapter wise notes, doubt session, practice set, weekly test और Previous Year Questions के कंप्लीट सॉल्यूशन मिलेंगे। और यहाँ पे 100% सिलेक्शन की गारंटी है। ये कोर्स आपको सिर्फ और सिर्फ 499 में कराया जाएंगे पूरा एकदम, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता आपका। उसके बाद आपको प्रैक्टिस के लिए हमने एक Pdf प्रोवाइड कराया हुआ है जिसमें 8000 Objective Question हैं जो हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में मिलेगी और इसमें आपको सारे subject के क्वेश्चन मिल जाएंगे। ये आपको 149 में मिलेगा, ये भी आपको हमारे ऐप में ही मिलेगा, ठीक है। तो ऑल subject का प्रैक्टिस करना तो ये Pdf आप ले लेना और ऐप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या फिर जाके प्ले स्टोर में सर्च करना Study Medium, आपको दिख जाएगी। और कोई भी डाउट अगर हो तो आप इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करना, आपको इंस्टेंट सॉल्यूशन मिलेगा। और अगर आपको कोर्स परचेज करने में प्रॉब्लम होती है तो आप इस नंबर पर डायरेक्ट फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम कुछ भी कर दो और आप हमें व्हाट्सएप कर देना, आपका कोर्स एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही इस फॉर्म से रिलेटेड कोई भी अपडेट आएगी सबसे पहले इस चैनल में मिलेगी। चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।